हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम सीखेंगे कि किस तरीके से आप फेसबुक पे अपना जो ऐड है उसको रन कर सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाली हूँ, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक फेसबुक पेज है। तो यहाँ पे अगर आपको कोई भी ऐड को रन करना है फेसबुक पे तो आप ये देखिएगा कि जितनी भी हमने पोस्ट कर रखी है उस हर पोस्ट के नीचे यहाँ पे बूस्ट पोस्ट का ऑप्शन आपको दे रखा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ हमने इमेज पोस्ट कर रखी हैं, कुछ यूट्यूब के वीडियोस जो हैं उनका लिंक हमने शेयर कर रखा है, या फिर हमने कुछ रील्स यहाँ पे पोस्ट कर रखी हैं एजुकेशन से रिलेटेड। तो जिस भी आप वीडियो को या रील्स को आप बूस्ट करना चाहते हैं, मतलब एड रन करना चाहते हैं, तो वहाँ पे जो नीचे आपको रील्स के नीचे या वीडियो के नीचे या इमेज के नीचे यहाँ पे बूस्ट का ऑप्शन दे रखा है, आपने उसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आपने सिलेक्ट करना है तो आप देखेंगे कि यहाँ पे इमेज आ जाएगा, ऊपर स्पॉन्सर लिखा हुआ है, और यहाँ पे आप बूस्ट पोस्ट नाउ को सिलेक्ट करने से पहले यहाँ पे कुछ सेटिंग दे रखी है जिसको आप चाहें तो सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे बता रखा है कि आपका गोल क्या है, आप क्या चाहते हैं। तो यहाँ पे हम सी मोर पे सिलेक्ट करेंगे और आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको मल्टीपल गोल बता रखा है। इनमें से आपको जो भी गोल आप सेट करना चाहते हैं, जैसे कि जो ऑटोमेटिक के अंदर जो फेसबुक है वो ऑटोमेटिकली अपने हिसाब से जो है आपका जो ऐड है वो रन करेगा अपने हिसाब से। और इसके अलावा यहाँ पे है गेट मोर मैसेज, आप क्या चाहते हैं कि आपको जो है मैसेज आए, या फिर यहाँ पे लिखा है थर्ड ऑप्शन है गेट मोर वीडियो व्यूज़, क्या आप चाहते हैं कि आपको मोर व्यूज़ आए। तो जो भी आपको ऑप्शन सही लगे आपने उनको सिलेक्ट कर लेना है। इसके अलावा यहाँ पे दे रखा है गेट मोर कॉल्स, क्या आप चाहते हैं कि आपके बिजनेस के लिए कॉल आए, तो यहाँ पे आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो ऐड कर सकते हैं। जब आप गेट मोर कॉल्स को सिलेक्ट करेंगे तो आपको अपना मोबाइल नंबर ऐड करना पड़ेगा। गेट मोर लीड्स का ऑप्शन, तो जो भी आप यहाँ पे गोल देख रहे हैं वो आपको पहले चूज़ कर लेना है अपनी कन्वीनियंट के हिसाब से। इसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे बटन का ऑप्शन दे रखा है, तो बटन के ऑप्शन को जब हम सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन दे रखे हैं मल्टीपल। जैसे फर्स्ट है नो बटन, जैसे आपने नो बटन को सिलेक्ट करना है तो जो बटन का ऑप्शन है वो गायब हो जाएगा। लेकिन अगर आप कोई एक्शन चाहते हैं तो जैसे कि बुक नाउ कर सकते हैं, लर्न मोर का ऑप्शन है, साइन अप का है, और सेंड मैसेज है, सेंड व्हाट्सअप मैसेज है, कॉल नाउ. तो यहाँ पे कईयों में तो आपको यूआरएल लिंक ऐड करना पड़ेगा। जैसे साइन अप करेंगे तो यूआरएल लिंक को जब आप ऐड करेंगे तो आप डायरेक्ट उस वेबसाइट के पेज पे चले जाएंगे जहाँ पे साइन अप करना है। बुक नाउ के अंदर जहाँ पे बुकिंग करवानी है तो यहाँ पे यूआरएल आपको ऐड करना पड़ेगा ताकि डायरेक्ट उस साइट पे जा कर के वो बुक कर सकें। और अगर आप कॉल नाउ का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो ऑब्वियसली आपको अपना मोबाइल नंबर ऐड करना पड़ेगा जिस पे आपको कॉल आएंगे। तो जो भी आप एक्शन चाहते हैं आपने उसके हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। अब हम वापस आ जाते हैं। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम और भी कुछ ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पे आपको दे रखा है कि आप अपनी चॉइस से ऑडियंस को सिलेक्ट कर सकते हैं कि किस तरह के ऑडियंस को आप टारगेट करना चाहते हैं। अदरवाइज़ ये कोई कंपलसरी नहीं है, आप उस ऑप्शन को छोड़ भी सकते हैं, वो वैसे भी फेसबुक जो है आपका रन करेगा। बट अगर आप कोई पर्टिकुलर ऑडियंस को आप जो सेटिंग है वो चेंज करना चाहते हैं तो वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। जैसे एज लिमिट का क्राइटेरिया सिलेक्ट कर सकते हैं, कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं एंड अदर जो भी है जेंडर बेस्ड कोई पर्टिकुलर जेंडर आपको सिलेक्ट करना है तो वो आप ऑडियंस के हिसाब से आपने अपना सिलेक्ट कर लेना है। सारी सेटिंग को सिलेक्ट करने के बाद हमने बूस्ट पोस्ट नाउ की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पे आपको अमाउंट दे रखा है कि आपको इतने अमाउंट को ऐड करना है। तो यहाँ पे आपको पेमेंट मेथड बता रखा है कि आप कैसे पेमेंट करना चाहते हैं, डेबिट या क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं, यूपीआई से करना चाहते हैं या नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं। तो वन बाय वन मैंने सभी ऑप्शन को सिलेक्ट करके दिखाना है एंड then आप देखेंगे कि आप किस तरीके से पेमेंट जो है वो कर सकते हैं। तो फर्स्ट जब आप सिलेक्ट करते हैं डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड, तो यहाँ पे आपको डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड डिटेल को भरना पड़ेगा और पेमेंट करने के बाद जो है आपका जो ऐड है वो ऑटोमेटिकली रन करने लग जाएगा आपकी कंडीशन के हिसाब से जो भी आपने सेटिंग को सिलेक्ट कर रखा है। अब हम बैक हो जाते हैं एंड सेकंड ऑप्शन को देखते हैं। सेकंड ऑप्शन में यहाँ पे यूपीआई का ऑप्शन दे रखा है। तो आपने यूपीआई से जो भी आप पेमेंट करना चाहते हैं, जिस भी ऐप से करना चाहते हैं, भीम ऐप से या गूगल पे से, और भी मल्टीपल यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। तो आपने कोई भी एक ऑप्शन को चूज़ कर लेना है एंड यूपीआई आईडी से आपने जो पेमेंट है वो कर देना है। और इस तरीके से आप यूपीआई आईडी के थ्रू पेमेंट करके आप अपना ऐड जो है वो रन कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट जो है लास्ट ऑप्शन को देख लेते हैं। नेट बैंकिंग का ऑप्शन है। तो नेट बैंकिंग में जब आप जाएंगे तो आपने नेट बैंकिंग को सिलेक्ट करना है। उसके बाद हम देखते हैं कि नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो आपको क्या दिखा रहा है। तो यहाँ अब हम नेट बैंकिंग के ऑप्शन को सिलेक्ट कर रहे हैं। जैसे आप नेट बैंकिंग के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको मल्टीपल बैंक के ऑप्शन दे देंगे। तो जिसमें भी आपका नेट बैंकिंग चलता है आपने उस बैंक को ऐड करके उसके थ्रू आपने पेमेंट कर देना है और पेमेंट करने के बाद आपका जो ऐड है वो रन होने लग जाएगा। तो इस तरीके से आप फेसबुक पे आसानी से ऐड को रन कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज की इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये आज का वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। इसी तरीके से हम आपके लिए एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो जो है वो लेकर के आते रहेंगे। Thank you so much for watching full video.